हरियाणा में हर साल मार्च से लेकर अक्टूबर तक बिजली की जबरदस्त किल्लत रहती है, समस्या रहती है। न गाँव में बिजली है, न शहरों में बिजली है। खेतों में तो आप छोड़ ही दीजिए, किसान की क्या हालत है वो तो हम सबको मालूम ही है। पूरे प्रदेश में आज के दिन बिजली की अघोषित कटौती की जा रही है, पूरे प्रदेश के अंदर। 1500 मेगावाट बिजली की एक अनुमान के मुताबिक इस वक्त कमी चल रही है, जो आने वाले समय में अब जब धान लगाया जाएगा पूरे प्रदेश में तो उसके दौरान ये कमी बढ़कर के 2000 मेगावाट तक हो जाएगी, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। लेकिन इसके लिए भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश सरकार ने कोई एडवांस प्रिपरेशन नहीं की थी, कोई तैयारी नहीं की थी। जितने भी शहरों में सोसाइटीज हैं उनसे आप पता कर लीजिए, 10-10, 12-12 घंटे पावर बैकअप के ऊपर सोसाइटीज चल रही हैं। इतनी बुरी हालत शहरों के अंदर है। और गाँव के अंदर जहाँ पे सरकार ये दावा करती थी कि जगमग योजना ले आए, जहाँ सरकार ये कहती है कि हरियाणा के लगभग सभी गांवों को जगमग कर दिया हरियाणा सरकार ने, उन गाँवों के अंदर 15 से 17 घंटे के कट लग रहे हैं आज के दिन में। 2015 में आपने 750 मेगावाट सेंट्रल पूल में सरेंडर किया था। आज जब हरियाणा को जरूरत है तो क्या एक्स्ट्रा 750 मेगावाट केंद्रीय पूल से हरियाणा को दिलाएँगे मनोहर लाल खट्टर जी? पहले जो उम्मीदें हरियाणा के लोगों ने लगाई थी वो मनोहर लाल खट्टर जी ने तोड़ी। अब की बार फिर हरियाणा के लोग ये उम्मीदें लगा रहे हैं कि ऊर्जा मंत्री के तौर पर क्या 24 घंटे हरियाणा के गाँव शहर में बिजली सुनिश्चित करवा पाएँगे मनोहर लाल खट्टर जी हरियाणा की सरकार के साथ मिलकर के, नायब सैनी जी के साथ मिलकर के? क्या मुफ्त बिजली जो चुनावी भाषणों में खूब नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि हम भी मुफ्त बिजली दे देंगे, नकल करने की कोशिश की आम आदमी पार्टी की, क्या उसको लागू करने में मनोहर लाल खट्टर जी सक्षम हो पाएँगे? क्या उसका पहला एग्जाम्पल हरियाणा के अंदर सेट कर सकती है भारतीय जनता पार्टी? क्योंकि आपके पास सिर्फ 2-3 महीने का समय बचा है। अगर इन 2-3 महीने के अंदर भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के लोगों को मुफ्त बिजली और 24 घंटे बिजली उपलब्ध करा पाती है तो सही, वरना सरकार बदलते देर नहीं लगेगी। हरियाणा के लोगों ने अपना रुख जता दिया लोकसभा चुनाव के अंदर।